So hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसा आप सब? सो फ्रेंड, अगर आपके कार के अंदर overheating का इशू आ रहा है, मीन्स आपकी जो कार है वो काफ़ी ज़्यादा ओवरहीट कर रही है, तो आज आप बिल्कुल करेक्ट वीडियो पर आए हो। फ्रेंड, आज के इस वीडियो के अंदर आपको मैं कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ कि आपकी कार अभी अगर समर का टाइम चल रहा है या फिर अगर नॉर्मल डेज में भी अगर मैं बात करूँ तो कार अगर ओवरहीट हो रही है तो इसके क्या क्या रीजंस होते हैं, क्या चीज़ें आपको चेक करना है वो इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। साथ ही साथ इस प्रॉब्लम का आपको मैं Solution भी देने वाला हूँ, आखिर क्या चीजें चेक करना है और किस तरह से इसे सही कराना है। और फ्रेंड, वीडियो के एंड में मैं ये भी आपको बताने वाला हूँ कि अगर इमरजेंसी में कभी आपकी व्हीकल रास्ते में ओवरहीट होती है तो उस सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए और ऐसी सिचुएशन को आपको किस तरह से टैकल करना चाहिए वो भी इस वीडियो के अंदर आपसे मैं शेयर करने वाला हूँ। सो फ्रेंड, रिक्वेस्ट करूंगा ये वीडियो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखना, जिससे आपको सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे डीप में मिल सके। सो फ्रेंड, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट अमान, बिना टाइम वेस्ट करे आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड, अगर engine overheating के बारे में बात करूं तो इसके बहुत से रीजंस होते हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ मोस्ट कॉमन रीजन बताता हूं जो कि व्हीकल के अंदर मैक्सिमम रिपोर्ट होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज और सबसे पहली जो चीज है वो है आपके कार का कूलेंट लेवल। फ्रेंड, ये अगर कभी भी overheating होती है तो ये आप ये समझ लो कि ये चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और फर्स्ट स्टेप आपको कूलेंट ही चेक करना है, क्योंकि मैक्सिमम यहीं से कूलिंग सिस्टम या फिर अगर बात करूँ मैं overheating की स्टार्टिंग हो जाती है। तो कूलेंट का लेवल आपको चेक करना है कि वो प्रॉपर है या नहीं, मैक्सिमम लेवल में है या नहीं, कहीं ऐसा तो नहीं है वो मिनिमम लेवल से भी नीचे कूलेंट का लेवल हो गया है। या बहुत से लोग ये प्रॉब्लम करते हैं कि कई बार ऐसा होता है हमारी व्हीकल जब चलती है तो कूलेंट का लेवल थोड़ा बहुत ड्रॉप होता है, तो लोग क्या करते हैं उसमें वाटर ऐड करते जाते हैं, ऐड करते जाते हैं। एक टाइम ऐसा आता है कूलेंट का लेवल काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है, वाटर का लेवल काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा हो जाता है। तो ऐसे कंडीशन में भी व्हीकल ओवरहीट होंगी, क्योंकि प्रॉपर रेशो अगर नहीं रहेगा, प्रॉपर क्वांटिटी ऑफ कूलेंट अगर नहीं रहेंगी तो engine overheating के चांसेस बढ़ जाते हैं और इसके रीज़न से ही व्हीकल के engine overheat होते हैं। तो कूलेंट का लेवल सबसे पहले चेक करो, उसकी कंडीशन भी चेक करो, कंडीशन प्रॉपर है भी या नहीं, उसका कॉन्सेंट्रेशन चेक करो। बहुत से टाइम हो सकता है पानी का लेवल बहुत ज़्यादा हो गया है, कूलेंट का लेवल कम हो गया है, तो उस केस में आपको कूलेंट टॉपअप कराना ज़रूरी है। तो ये सबसे फर्स्ट स्टेप यहाँ पे हो जाता है। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है आपका रेडिएटर फैन। फ्रेंड, अगर आपके व्हीकल का रेडिएटर फैन चालू नहीं है, अगर प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है, तो engine overheating के चांसेस आपको देखने को मिलते हैं और engine overheat होता है। तो ये चीज़ आप चेक करो, या नहीं समझते तो आप किसी से चेक भी करवा सकते हो कि रेडिएटर फैन जो है वो प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं। तो ये चीज़ भी आपको चेक कराना है। अगर वो फैन प्रॉपर नहीं चल रहा है तो overheating आपकी व्हीकल के अंदर देखने को आपको डेफिनेटली मिलेंगी। थर्ड एक प्रॉब्लम आ जाती है, वो आ जाती है आपके एक्सपेंशन टैंक या फिर जिसे हम कूलेंट रिजर्वर टैंक भी कहते हैं, उसकी कई बार कैप भी खराब हो जाती है या फिर वो टैंक खराब हो जाता है, उस वजह से भी आपके व्हीकल के अंदर overheating के इशू आते हैं। तो वो रिजर्वर टैंक जो होता है या फिर बहुत से लोग उसे एक्सपेंशन टैंक भी कहते हैं, तो उस चीज़ को आपको चेक करना है कि उसकी कंडीशन प्रॉपर है भी या नहीं, कहीं उसके अंदर कोई लीकेज तो नहीं है, या फिर उसका एक्सपेंशन कैप जो होती है वो प्रॉपरली टाइट है भी या नहीं, या फिर कहीं वो ख़राब तो नहीं होगी है। ये सारी चीज़ें आपको चेक करना है। ये भी काफ़ी मेजर रीज़न होता है आपकी व्हीकल की overheating में। इसके बाद नेक्स्ट चीज़ आ जाती है आपके व्हीकल का थर्मोस्टेट वॉल। फ्रेंड, अगर ये थर्मोस्टेट आपके व्हीकल के अंदर प्रॉपर काम नहीं करेगा तो जो ओपन और क्लोज का सिस्टम है, मीन्स जो सर्कुलेशन होता है आपके व्हीकल के कूलेंट का, वो अगर प्रॉपर क्लोज और ओपन नहीं होगा तो वहाँ भी प्रॉब्लम यहाँ पे आ जाती है। थर्मोस्टेट का काम यही होता है कि जो सर्कुलेशन है उसे ओपन और क्लोज करना, मीन्स टेम्परेचर डिटेक्ट करके। अगर वो थर्मोस्टेट ही खराब हो जाए, टेम्परेचर डिटेक्ट ना कर पाए, उस केस में थर्मोस्टेट प्रॉपर काम नहीं करेगा और जो सर्कुलेशन है वो प्रॉपर नहीं हो पाएगा। उस कंडीशन में क्या होगा, व्हीकल का इंजन ओवरहीट होना शुरू हो जाएगा। तो थर्मोस्टेट भी चेक करना है। ये मैक्सिमम मैं आपको बता रहा हूँ जो कि मोस्ट कॉमन रीजन होते हैं और व्हीकल के अंदर रिपोर्ट होते हैं। तो थर्मोस्टेट का भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे रीज़न होता है, तो वो भी आपको चेक करना है या फिर किसी से चेक करवाना है। अब इसका नेक्स्ट और एक रीज़न हो जाता है आपके व्हीकल के होस पाइप्स। अब वो हो सकता है आपका रेडिएटर होस पाइप हो, कूलेंट रिजर्वर टैंक का आपका होस पाइप हो, तो ये कहीं भी इसके अंदर ब्लॉकेज हो सकता है। रेडिएटर के अंदर भी ब्लॉकेज हो सकता है फ्रेंड। हम सारी चीज़ें चेक कर रहे हैं लेकिन पता चला रेडिएटर के अंदर ब्लॉकेज है, तो वो चीज़ भी आपको चेक करना है कि होस पाइप के अंदर, रेडिएटर के अंदर कहीं ब्लॉकेज तो नहीं है। अगर ब्लॉकेज रहेगा तो सर्कुलेशन प्रॉपर नहीं होगा, कूलिंग प्रॉपर नहीं होगी। एट द एंड क्या होगा, अगर कूलिंग प्रॉपर नहीं हुई तो इंजन ओवरहीट करेगा। तो ये भी आपको चेक करना है कि होस पाइप जो है वो प्रॉपर है भी या नहीं। अगर ऐसा लगता है होस पाइप कहीं ना कहीं ब्लॉक है तो सारा कूलेंट आप ड्रेन करा के उस होस पाइप को क्लीन करवा सकते हो, प्रेशर से आप क्लीन करवा सकते हो, और वो सारी चीज़ें आप एक वर्कशॉप पे विजिट कर सकते हो, वो सारी चीज़ें आपको करके दे देंगे। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसे भी आपको चेक करना ज़रूरी है। इसके बाद अगर थोड़े मैं मेजर इशू पर जाऊँ तो वो आ जाता है आपके व्हीकल का वाटर पंप। वाटर पंप का सिंपल काम ये होता है कि जो भी आपके व्हीकल के अंदर कूलिंग सिस्टम है, जो भी कूलेंट प्रेजेंट है, उसका प्रेशर इंक्रीज करके पूरे इंजन में सर्कुलेट करना। लाइक आपके इंजन के अंदर जो वाटर जैकेट होता है, आपका रेडिएटर होता है, ये पूरा जो ओवरऑल सिस्टम होता है वो ये वाटर पंप कंट्रोल करता है, मीन्स वाटर पंप सर्कुलेशन का काम करता है। वाटर पंप अगर खराब हो जाए या फिर वो प्रेशर प्रॉपर जनरेट ना कर पाए तो उस कंडीशन में क्या होता है कि सर्कुलेशन प्रॉपर नहीं होता है। सर्कुलेशन प्रॉपर नहीं होगा तो इंजन एक्सेस overheating के चांसेस यहाँ पे हो जाते हैं। तो वाटर पंप का भी काफ़ी मैक्सिमम रीज़न यहाँ पे देखा जाता है। तो वाटर पंप भी आपको चेक कराना है, ये बात की बात कर रहा हूँ, पहले जो छोटी छोटी चीज़ें है वो आप चेक करा सकते हो, तब भी कोई इश्यू सॉल्व नहीं होता है तो वाटर पंप भी आपको चेक करवाना है कि वो प्रॉपर काम अपना कर रहा है या नहीं। इसके बाद अगर मैं एक अदर रीज़न के बारे में बात करूँ तो वो एक कॉमन रीज़न यहाँ पे देखा जाता है, वो होता है आपके इंजन हेड गैस्केट का। अगर आप फ्रेंड आपके व्हीकल का इंजन हेड गैस्केट जो है वो अगर ख़राब है तो उस कंडीशन में भी इंजन ओवरहीट होता है। बहुत से लोगों को लगेगा हेड गैस्केट की वजह से इंजन ओवरहीट कैसे होता है, तो बहुत से लोगों को ऐसा लग सकता है, लेकिन फ्रेंड ये इंटरकनेक्टेड होते हैं। अगर आपके व्हीकल का इंजन हेड गैस्केट खराब है तो उस कंडीशन में इंजन overheating के चांसेस डेफिनेटली होते हैं। उस कंडीशन में होगा क्या फ्रेंड, आपके व्हीकल का जो भी कूलिंग सिस्टम है, जो भी आपका कूलेंट है, वो इंजन ऑयल से जाकर भी मिल सकता है और ऐसे कंडीशन में फ्रेंड overheating के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अगर आपको डेफिनेटली ये चीज़ पता है कि आपके व्हीकल का इंजन हेड गैस्केट खराब है तो ये भी एक रीज़न हो सकता है engine overheating का। फिर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप किसी से चेक भी करवा सकते हो। तो ये एक मोस्ट कॉमन रीज़न ये भी होता है। इसके बाद एक लास्ट रीज़न मैं आपको बताता हूँ, वो हो जाता है आपके व्हीकल का इंजन ऑयल। बहुत से लोग बोलेंगे अभी इंजन ऑयल और कूलिंग सिस्टम का इसका क्या कनेक्शन है। तो फ्रेंड एक चीज़ मैं बता दूं, इंजन ऑयल किस लिए यूज़ होता है। तो इंजन ऑयल का काम ये होता है जो आपके व्हीकल के इंजन में जितने भी इंटरनल कंपोनेंट्स है उसे लुब्रिकेट करने का काम। अगर इंजन ऑयल लेवल कम हो जाए या फिर काफ़ी ज़्यादा कम हो जाए तो उस कंडीशन में होगा क्या, लुब्रिकेशन प्रॉपर नहीं होंगी, फ्रिक्शन वहाँ बढ़ जाएगा। अगर लुब्रिकेशन कम होंगी तो फ्रिक्शन वहाँ बढ़ जाएगा, फ्रिक्शन बढ़ने से हीट बढ़ेंगी और हीट बढ़ने से एक्सेस overheating का चांसेस हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें इंटरकनेक्टेड होती है। तो इंजन ऑयल भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाता है, तो वो भी आप चेक करो इंजन ऑयल का लेवल प्रॉपर है भी या नहीं। अगर वो कम है या फिर उसकी कंडीशन ख़राब हो गई तो ये भी एक रीज़न होता है engine overheating का। समर के टाइम देखें तो बहुत से ऐसे फ्रेंड रीज़न निकलते हैं, छोटे छोटे रीज़न से भी व्हीकल ओवरहीट होना शुरू हो जाती है। नॉर्मल डेज में तो इतनी प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन समर के टाइम में छोटा सा अगर इंजन ऑयल लेवल भी अगर कम हो जाए तो एक्सेस overheating के चांसेस भी यहाँ पे बढ़ जाते हैं। तो ये कुछ लिस्ट मैंने आपको बताया, ये सारी चीज़ें आप अपने व्हीकल के अंदर चेक करो और overheating की प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएंगी। लास्ट में एक आपको मैं टिप देता हूँ जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया। अगर इन केस कभी आप व्हीकल ड्राइव कर रहे हो और इमरजेंसी में आप देखते हो कि आपके व्हीकल का जो टेम्परेचर गेज है वो बिल्कुल हाई पे पहुंच गया है और व्हीकल ओवरहीट हो रही है, तो इसमें सबसे बड़ी गलती लोग ये करते हैं, वो ये सोचते हैं overheating अगर हो रही है कार में तो मैं और व्हीकल अपनी ज़्यादा फास्ट चलाता हूँ ताकि मैं किसी मैकेनिक के पास जल्द से जल्द पहुँच सकूँ। ये सबसे बड़ी गलती है फ्रेंड। अगर आप ऐसा करोगे तो ऐसे में आपकी व्हीकल और एक्सेस ओवरहीट होंगी और इंजन सीज के चांसेस भी यहाँ पे बढ़ जाते हैं। अब ध्यान से सुनना, करना क्या है, आप व्हीकल ड्राइव कर रहे हो, आपने ये देखे टेम्परेचर गेज बिल्कुल हाई पे पहुंच गया है, व्हीकल एक्सेस ओवरहीट हो रही है, उस कंडीशन में सबसे पहला काम व्हीकल को साइड में आप पार्क कर लो और ज़्यादा ड्राइव मत करो। सिंपल एक प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूँ, व्हीकल को आप साइड में ड्राइव करो, व्हीकल का इग्निशन बंद कर दो। अब बंद करने से सबसे पहले तो आपने ये चीज़ बचाया कि आपकी व्हीकल का इंजन सीज होने से आपने यहाँ पे बचा लिया हो। तो व्हीकल को साइड में पार्क करने के बाद आपको इग्निशन ऑफ कर देना है। इसके बाद व्हीकल को 10 से 15 मिनट एज it is आप रहने दो, कुछ भी छेड़ने की आपको जरूरत नहीं है। सिर्फ आप एक काम कर सकते हो, बोनट को ओपन करके रख सकते हो ताकि उसको एक वेंटिलेशन मिल जाए। कुछ छेड़ने की जरूरत नहीं है। को बहुत से लोग रिजर्वर टैंक खोलते हैं, सोचते हैं उसमें पानी डाल देते हैं, कुछ नहीं करना है। इंजन अभी ओवरहीट है, ऐसे में अगर कोई भी एक्सपांशन वॉल अगर आप खोलते हो तो उसमें आपके काफ़ी इंजरी के चांसेस हो जाते हैं। कुछ भी नहीं करना है, 10 से 15 मिनट आपको आपकी व्हीकल वैसे ही एज it is idle खड़े रहने देना है। इसके बाद फ्रेंड जब आपको ऐसा लगता है व्हीकल का इंजन थोड़ा ठंडा हो गया है उस केस में वहाँ पे आप आपके व्हीकल का जो रिजर्वर टैंक है वो उस कंडीशन में ही खोलना है अगर आपको लग रहा है इंजन ठंडा हो गया है तो। एक्सपांशन अगर प्रेशर ज़्यादा है, इंजन का टेम्परेचर ज़्यादा है तो बिल्कुल खोलने की ज़रूरत नहीं है। ये चीज़ को वार्निंग मैं आपको दे रहा हूँ, ये चीज़ को आपको नहीं करना है। हाँ, ऐसा लग रहा है इंजन ठंडा हो गया है थोड़ा, उस केस में आप वो रिजर्वर टैंक जो होता है उसे धीरे धीरे ओपन कर सकते हो। इसके बाद चेक कर सकते हो कूलेंट का लेवल तो आपका ड्रॉप नहीं हो गया है, ड्रॉप हो गया है तो थोड़ा आप वाटर ऐड कर सकते हो अगर आपके पास अवेलेबल है तो, या किसी से भी आप मांग सकते हो, वो वाटर को टॉपअप कर सकते हो। उसके बाद जो भी कैप है वो आप लगा सकते हो और आप अपनी व्हीकल को स्टार्ट कर सकते हो। अब स्टार्ट करने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट काम फ्रेंड ये है कि स्टार्ट करने के बाद आपका टेम्परेचर तो थोड़ा ड्रॉप हो गया है यहाँ पे, तो आप ये ट्राई करो व्हीकल को स्टार्ट करने के बाद जल्द से जल्द किसी मैकेनिक के पास आप पहुंच सके। मैकेनिक के पास पहुंच जाओगे तो वो प्रॉब्लम आपकी डायग्नोस कर देगा। अगर कूलेंट का लेवल कम है तो वो सारा ड्रेन करके नया कूलेंट आपके व्हीकल के अंदर डाल देगा। तो फ्रेंड यही कुछ मोस्ट कॉमन रीज़न होते हैं जो कि व्हीकल में engine overheating से रिलेटेड देखे जाते हैं। ये सारी चीज़ें आप चेक करो, आपकी व्हीकल की जो प्रॉब्लम है overheating की वो सॉल्व हो जाएंगी। सो फ्रेंड अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपके कोई भी डाउट रह जाते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई देता हूँ। सो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।